तो वहीं बहुजन समाज पार्टी प्रमुख Mayawati ने यूपी में कानून व्यवस्था की स्थिति को लेकर सरकार पर जमकर निशाना साधा। राज्य में वर्तमान हालात की चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि बात बात पर राज्य में एन एस ए जैसी गंभीर धाराएं लगा दी जाती हैं, लोगों को गिरफ्तार किया जाता है और उनके परिवारों के उत्पीड़न का नया सरकारी तरीका बन गया है। साथ ही बसपा प्रमुख ने ट्विटर पर किए गए ट्वीट में लिखा कि बात बात पर एन एस ए जैसी गंभीर धाराएं लगाना सरकारी फैशन बन गया है, ताकि अपराध नियंत्रण और कानून व्यवस्था के मामले में अपनी विफलताओं पर पर्दा डाला जा सके। ये घोर अनुचित है। मामूली बात पर और गैर जरूरी होने के बावजूद भी लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता है। गलत सरकारी नीतियों से पूरे प्रदेश में भय और आतंक का माहौल है, जबकि सत्ताधारी पार्टी से अपने आप को जोड़ने वाले आपराधिक तत्व बेखौफ घूम रहे। ऐसे में अपराध नियंत्रण और कानून का राज कैसे संभव हो। इसके साथ साथ एक और ट्वीट करते हुए Mayawati ने बीजेपी सरकार को घेरा है, जहां हाल ही में दिनेश खटीक के इस्तीफे और आरोपों के बाद बसपा सुप्रीमो ने ये ट्वीट किया है। अब आपको वो ट्वीट दिखाएंगे जिसमें बसपा सुप्रीमो ने बीजेपी को घेरा है, दिनेश खटीक के मसले पर ट्वीट किया है। उत्तर प्रदेश बीजेपी मंत्रिमंडल के भीतर भी दलित मंत्री की उपेक्षा अति निंदनीय है और दुर्भाग्यपूर्ण है। ऐसी खबरें राष्ट्रीय चर्चाओं में हैं। उन्होंने लिखा कि सरकार अपनी जातिवादी मानसिकता और दलितों के प्रति उपेक्षा, तिरस्कार, शोषण और अन्याय को त्याग कर उनकी सुरक्षा और सम्मान का ध्यान रखने का दायित्व जरूर निभाए। प्रयागराज में बोलते हुए सपा नेता आजम खान ने कहा कि मैं आम नागरिक नहीं बल्कि मुर्गी और बकरियों का डकैत हूं। इलाहाबाद तो इंसाफ का जिला है, यहां से तो इंसाफ बढ़ता है। सुनिए।
शहरी नहीं है और आपका बाइज्जत शहर है। हम मुर्गी के डकैत हैं, भैंस के डकैत हैं, बकरी के डकैत हैं, किताब के डकैत हैं, फर्नीचर के डकैत हैं। और हम दस बार के विधायक, दो बार के एम पी, चार बार मिनिस्टर, एक बार लीडर अपोजिशन, मंत्री रहते हुए हमने, हमारी असिस्टेंट प्रोफेसर बीवी ने, दो बार करा हुआ एम एल ए, एम टेक गलगोटिया से किया हुआ बेटा, हम तीन ने मिनिस्टर रहकर शराब की दुकान लूटी है और सोलह हजार नौ सौ रुपया गल्ले से डाका मारा है। जिस व्यवस्था का स्टेटस ये हो, जिनका ये मयार हो, क्या जानना चाहते हैं आप? इलाहाबाद तो इंसाफ का ज़िला है, यहाँ से तो इंसाफ बढ़ता है। हम डकैत उससे महरूम हैं अभी, आप दिलवा दीजिए। हमने उन्हें धूप में खड़े तो कहीं देखा नहीं, जिस दिन धूप में खड़े।
और इस बीच बड़ी खबर सामने आ रही है, विधानसभा चुनाव से पहले दिल्ली के सी एम केजरीवाल का गुजरात दौरा आज है। सी एम केजरीवाल आज सूरत में बैठक करेंगे, पार्टी के एजेंडे पर चर्चा करेंगे। दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल गुजरात के दौरे पर हैं। आज दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल विधानसभा चुनाव से पहले ये दौरे लगातार जारी है। दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल लगातार दौरे करते जा रहे हैं और जनता के बीच पैठ बनाने की कोशिश कर रहे हैं। दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टी को आगे बढ़ाने की भरपूर कोशिश की जा रही है। वहीं पर आज गुजरात के दौरे पर है दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल। सूरत में अहम बैठक करेंगे, पार्टी के एजेंडे पर चर्चा करेंगे। दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल विधानसभा चुनाव से पहले गुजरात पहुंच चुके हैं। केजरीवाल विधानसभा चुनाव पर पूरी नजर दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल की। आम आदमी पार्टी को इस बार विधानसभा चुनाव में जिताने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं केजरीवाल और आज गुजरात के सूरत में बैठक करेंगे। ये अहम बैठक होने वाली है आम आदमी पार्टी की तरफ से सूरत में, जहां पर पार्टी के एजेंडे पर चर्चा की जाएगी। बरेली के सेंट फ्रांसिस स्कूल संजय नगर पर आज फिर हंगामा हुआ है और ये कोई नई बात नहीं है। हंगामा होने की आए दिन इस तरह की खबरें आती रहती हैं। अभिभावकों ने आरोप लगाया है कि कभी ड्रेस को लेकर तो कभी फीस को लेकर उन्हें परेशान किया जाता है। इसके लिए कई बार उच्चाधिकारियों को प्रार्थना पत्र भी दिया गया है, लेकिन कहीं पर कोई कार्रवाई नहीं हुई।